फाइनली बिग बॉस के घर के अंदर आकर तेज तरार एंकर देबांग ने पाँच ऐसे कंडेशन के नाम बता दिया है जिसे वो सिधा सिधा टॉप फाइव में देखते हैं यानि देबांग ने अब नैशनल टेलिविजन पर आकर बिग बॉस के वीकेंड का वार पर सलमान के सामने अपने टॉप फाइव का नाम बता डाला है जो कि एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि देबांग एक ऐसे इंसान है जो हर सीजन में हमें देखने को मिलते हैं और वो जो भी प्रेडिक्ट करते हैं आगे चलकर वो पूरी तरह से सच हो जाता है क्योंकि उनको बिग पाँच कंटेस्टन आगे चलकर हमें टॉप फाइव में नजर आएंगे और उनमें से ही कोई एक सीधा सीधा विनर बनता हुआ नजर आजाएगा ऐसे में कौन कौन से हैं ये पाँच कंटेस्टन चलिए आपको बताते हैं लेकिन इससे पहले चैनल पर अगर आप पहली ब बता रहे थे तब सलमान खान तो देबां की तरफ देखते ही रहेगे कि आखिर वो किस तरह से इतने सारे कंटेस्टन को इतनी सही जगा पर रख रहे हैं इतनी सही रैंकिंग रहने हैं तो टॉप फाइव में सबसे आखरी पर यानि पांचवे नमबर पर उन्हों रखा है सिदा टॉप फाइम में पांचवा नमबर दे रहा हूँ चोथे नमबर पर सिदा सिदा आरचना गौतम को रख डाला है यानि आरचना गौतम देबांग के मताबिक एक स्ट्रॉंग कंटेस्टन है जिस तरह से वो हर मुद्दे पर अपना स्टैंड बेबाकी से रख देती ह आप गर से बेगर हो गए हैं लेकिन उनका कहना है कि अगर बिग बॉस के घर के अंदर होते तो वो तीसरे नमबर पर होते है क्युकि जनता उन्हें काफी ज़दा प्यार कर रही है गर के अंदर के contestants भी कहीं न कहीं अब्दू का साथ देते हुए नजर आ जाते हैं लेकिन बाहर की जनता को भी अब्दू काफी पसंद आ रहे हैं दूसरे नमबर पर हर बार की तरह हर किसी ने शिव ठाकरे को ही दूसरे नमबर पर रखा है क्योंकि शिव की फैन फोलोईंग काफी तगड़ी है वो एक रियालिटी शो के विनर रह चुके हैं इसलिए रियालिटी शो की और्डियंस शिव को देखना चाती है पहले नमबर पर हर बार कितार आप प्रियंका चहर चोदरी जी हाँ देबांक का कहना है कि प्रियंका पहले नमबर पर डिजर्व करती है ऐसे में ये पांच कंटेशन देबांक के टॉप फाइव है जिसमें प्रियंका शिव अब्दुरोजी खान अर्चन और MC स्टैन का नाम शामिल है आप इसको लेकर के कहना चाते हैं हमें केमेंट करें बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटेस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें